नमस्कार दोस्तों, आज की video में मैं आपको HDFC fisheries loan के बारे में बताने वाला हूं। कैसे आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इस video के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, video फिश फार्मिंग से जुड़ी है, इसलिए video बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हर जानकारी बहुत ही जरूरी है, इसलिए video को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। दोस्तों, मैं हूं संजीव कौशिक और आप देख रहे हैं Knowledge Kosh, क्योंकि जानकारी होना जरूरी है। आइए करते हैं video शुरू। दोस्तों, सरकार ने फिश फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए कई स्कीम चलाई हैं, जिन पर हमने पहले भी video बनाई है, जिसे आप हमारे चैनल या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, सरकारी स्कीम के माध्यम से लोन लेने में अक्सर थोड़ा टाइम लग जाता है और कई बार हमें अपने बिजनेस के लिए इंस्टेंट लोन की जरूरत होती है। आज की video में मैं आपको ऐसे ही HDFC के एग्रीकल्चर alligned activity loan के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें आप ऑनलाइन अप्लाई करके लोन प्राप्त कर सकते हैं। आप बड़े ही आसानी से अपने मोबाइल फोन से ही अप्लाई कर सकेंगे। दोस्तों, ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस जानने के लिए आइए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। दोस्तों, हम जाएंगे गूगल पर और वहां पर जाकर टाइप करेंगे HDFC fishery loan. तो दोस्तों, कुछ इस तरह के सर्च रिजल्ट आपके सामने आएंगे, जिसमें पहली सर्च रिजल्ट है एग्रीकल्चर लीडिंग लोन और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे सर्च रिजल्ट दिखाई देगा alligned activity loan. तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि alligned activity loan कौन कौन से होते हैं और ये किस एक्टिविटी के लिए दिए जाते हैं। तो यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। वहां पर क्लिक करते ही दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा, जिसमें यहाँ पर ओवरव्यू बताया गया है alligned activity loan का। और उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये डेयरी फार्म के लिए, पोल्ट्री फार्म के लिए और फिश फार्मिंग के लिए लोन दिया जाता है। इसमें कुछ डिटेल्स दी हुई है, वो आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। उसके बाद दोस्तों दोबारा से चलते हैं गूगल होम पेज पर और देखिए दोस्तों, जो मैं पहले सर्च रिजल्ट की बात कर रहा था, यहाँ पर एग्रीकल्चर लीडिंग, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। वहां पर क्लिक करते ही दोस्तों यह कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर एग्रीकल्चर लीडिंग दिखाई दे रहा होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर बताया गया है कि किस किस एक्टिविटी के लिए लोन दिया जाता है, यहाँ पर बेनिफिट्स के बारे में बताया गया है। तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है, आप इसे अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। तो आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, या नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा अप्लाई ऑनलाइन। आप यहाँ पर इनमें से किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। वहां पर क्लिक करते ही दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा, जिसमें देख लेते हैं यहाँ पर आपसे क्या क्या चीजें मांगी गई हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे फर्स्ट नेम आपका मांगा गया है, उसके बाद लास्ट नेम, उसके बाद ईमेल आईडी आपको देनी होगी, उसके बाद यहाँ पर फ़ोन नंबर मांगा गया है। अगर आप ऑफिस में किसी में काम करते हैं, आपका ऑफिस है, तो यहाँ पर ऑफिस का फ़ोन नंबर मांगा गया है। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर मांगा गया है, तो आप यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर कर भी कर सकते हैं। जहाँ पर स्टार मार्क किया हुआ वो मैंडेटरी फील्ड है, आपको वो भरनी ही भरनी होगी, वो फील्ड आपको जरूर भरनी होगी। लेकिन आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर भी एंटर कर देना है ताकि बैंक आपसे कॉन्टेक्ट कर सके। तो यहाँ पर आपको अपने लैंड की डिटेल डालनी है, उसके बाद लोकेशन डालनी है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट और स्टेट आप सेलेक्ट कर लेंगे।
दोस्तों, जब आप यहाँ पर पर्पज ऑफ लोन पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको, जैसे मैंने पहले ही दिखाया कि वहाँ पर अलाइंड एक्टिविटी के लिए कौन-कौन से लोन दिए जाते हैं, तो आप जैसे ही यहाँ पर सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर crop loan, loan for aligned activity, agri implementation loan, तो यह तीन ऑप्शन दिखाई देंगे आपको। अगर आप फिश फार्मिंग के लिए लोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर लोन फॉर अलाइंड एक्टिविटी पर क्लिक करना होगा। ये सारी डिटेल्स भर देने के बाद आप यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपकी इंक्वायरी बैंक के पास चली जाएगी और जो बैंक का रिप्रेजेंटेटिव है वह आपसे कॉन्टैक्ट करेगा। तो देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर लिखा भी दिखाई दे रहा होगा, request you to share following information for our representative to contact you. तो उसके बाद बैंक का रिप्रेजेंटेटिव खुद कॉल करता है और आपसे आपकी डिमांड और जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उनको अच्छी तरीके से समझता है और फिर आपको प्रेफर करता है कि आपको कितने तक का लोन मिल सकता है और कौन सा लोन आपको लेना चाहिए। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। अगर आपको video पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। इस video से जुड़ी कुछ और जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट में लिखिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करेंगे। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज आप देख पाएं सबसे पहले। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।